नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
भारत ने पाक बॉर्डर पर तैनात किया स्वदेशी फाइटर जेट तेजस। चीन के साथ जारी तनाव के बीच भारतीय एयरफोर्स ने स्वदेशी फाइटर जेट एलसीए तेजस को पश्चिमी सीमा पर तैनात किया है। तेजस को भारतीय वायुसेना ने पाकिस्तान सीमा पर तैनात किया है ताकि दुश्मनों के किसी भी दुस्साहस का मुंहतोड़ जवाब दिया जा सके। समाचार एजेंसी के मुताबिक चीन का सहयोग करते हुए पाकिस्तान भारत में आतंकवादी गतिविधियों को बढ़ाने का प्रयास कर सकता है। ऐसे में उसे करारा जवाब देने के लिए पाकिस्तान से लगने वाले पश्चिमी सीमा पर तेजस को तैनात किया गया है। झारखंड में अच्छी बारिश हो रही है। लगातार बारिश होने से शहरवासियों की परेशानी बढ़ गई है। भारी बारिश के कारण कई क्षेत्रों में जल जमाव की स्थिति उत्पन्न हो गई है। मौसम विभाग के अनुसार बंगाल की खाड़ी में 19 अगस्त तक एक और निम्न दाब बनने की प्रक्रिया शुरू होने के संकेत मिले हैं। इससे रांची में 21 अगस्त तक बारिश होने की संभावना है। सशस्त्र सीमा बल में पंद्रह पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। इच्छुक अभ्यर्थी आधिकारिक वेबसाइट पर विज्ञापन देख सकते हैं। रेलवे में चौवालीस सौ निन्यानवे पदों पर अप्रेंटिस के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिनकी ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि 15 सितंबर 2020 है। उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। यूपी पुलिस में सब इंस्पेक्टर के पंचानवे सौ चौंतीस पदों पर रिक्तियों को बढ़ाने से संबंधित नोटिफिकेशन जारी किया गया है। वहीं राजस्थान बिजली विभाग में 9000 पदों पर जल्द ही विज्ञापन जारी करने वाला है, जिसमें 2000 जेईएन व एईएन के लिए, जबकि 1000 पद लेखाकार एवं लेखाधिकारी के लिए, जबकि 6000 पद तकनीकी एवं मंत्रालयिक कर्मचारियों के लिए होंगे। झारखंड में आज बारह सौ छियासठ नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से 426, पूर्वी सिंहभूम 360, बोकारो बासठ, पश्चिमी सिंहभूम पचपन, हजारीबाग तैंतालीस, गुमला चालीस, साहिबगंज तैंतीस, धनबाद तैंतीस, देवघर बत्तीस, लातेहार सत्ताईस, खूंटी पच्चीस, सरायकेला बाईस, गिरिडीह अठारह, कोडरमा सोलह, पाकुड़ पंद्रह, सिमडेगा चौदह, रामगढ़ बारह, गोड्डा दस, गढ़वा नौ, चतरा पाँच, लोहरदगा चार, दुमका तीन, जामताड़ा से दो मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या पच्चीस हज़ार तीन सौ तैंतीस है, जबकि पंद्रह हज़ार सात सौ नौ लोग स्वस्थ हुए और दो सौ पैंसठ की मृत्यु हुई है। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या सत्ताईस लाख छियासठ हज़ार छः सौ छब्बीस है, जबकि बीस लाख छत्तीस हज़ार सात सौ तीन लोग स्वस्थ हुए और तिरपन हज़ार चौदह की मृत्यु हुई है। भारत में नए केस पैंसठ हज़ार चौबीस मिले, जबकि साठ मंगलवार को राज्य में नौ की मृत्यु हुई है, जो पूर्वी सिंहभूम से दो, रांची से एक, देवघर दो, बोकारो एक, हजारीबाग एक, रामगढ़ एक, पश्चिमी सिंहभूम से एक की मौत हुई है। मंगलवार को तीन सौ चालीस संक्रमित स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची पच्चीस सौ सात, पूर्वी सिंहभूम इक्कीस सौ इकसठ, धनबाद छः सौ तीस, पलामू तीन सौ इक्यासी, हजारीबाग तीन सौ चौबीस, सरायकेला तीन सौ इक्कीस, रामगढ़ दो सौ बयासी, कोडरमा दो सौ अड़तालीस, लातेहार दो सौ तैंतालीस, खूंटी दो सौ उनचालीस, गुमला दो सौ सत्ताईस, साहिबगंज दो सौ छब्बीस, बोकारो दो सौ बाईस, पश्चिमी सिंहभूम दो सौ आठ, सिमडेगा एक सौ छिहत्तर, गढ़वा एक सौ चौंसठ, गिरिडीह एक सौ इकसठ, देवघर एक सौ बत्तीस, चतरा एक सौ पच्चीस, दुमका एक सौ दो, लोहरदगा अठासी, पाकुड़ चौहत्तर, गोड्डा अंठावन।
रांची में मास टेस्टिंग ड्राइव के तहत दस हज़ार टेस्ट में मिले 248 पॉजिटिव। संक्रमण के चेन को रोकने के लिए रांची जिला में rapid antigen mass testing drive मंगलवार को चलाया गया। इस दौरान शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों को मिलाकर कुल दस हज़ार एक सौ एक लोगों ने अपने सैंपल जांच के लिए दिए, जिसमें 248 लोगों का रिपोर्ट पॉजिटिव आया है। आपको बता दें कि वहीं अंठानवे सौ तिरपन रिपोर्ट नेगेटिव आई है। संक्रमण से ठीक हो चुके लोगों में होने लगी फेफड़ा में सिकुड़न की समस्या। कोरोना को मात देने वाले कुछ लोगों में पोस्ट कोविड की समस्या होनी शुरू हो गई है। निमोनिया पीड़ित होने व हाई फ्लो ऑक्सीजन पर रखकर इलाज करने के कारण लोगों को फेफड़ा में सिकुड़न की समस्या होने लगी है। इस कारण सांस लेने में परेशानी होती है व छाती में दर्द होता है। इसके अलावा थकान व कमजोरी की समस्या भी हो रही है। मुख्यमंत्री ने बिजली के छह ग्रिड सब स्टेशनों का किया ऑनलाइन उद्घाटन। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने मंगलवार को छह ग्रिड सब स्टेशन और ट्रांसमिशन लाइन का ऑनलाइन उद्घाटन किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि गुणवत्तापूर्ण बिजली आपूर्ति की दिशा में झारखंड ने आज एक ऐतिहासिक उपलब्धि हासिल की है। यह राज्य के विकास में मील का पत्थर साबित होगा। उन्होंने कहा कि गिरिडीह, जमुआ और सरिया में ग्रिड सब स्टेशन एवं संबद्ध ट्रांसमिशन लाइन के चालू होने से गिरिडीह जिले में बिजली आपूर्ति के लिए डीवीसी पर निर्भर नहीं रहेगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि कोरोना संकट में इन छह बिजली परियोजनाओं का कार्य पूरा कर उसे शुरू करने का एक बड़ी चुनौती थी, लेकिन सरकार की संकल्पशीलता ने यह संभव कर दिखाया। झारखंड के तीरंदाजी कोच धर्मेंद्र तिवारी को द्रोणाचार्य पुरस्कार। झारखंड के तीरंदाजी कोच धर्मेंद्र तिवारी प्रतिष्ठित द्रोणाचार्य पुरस्कार से नवाजे जाएंगे। ये टाटा आर्चरी अकादमी के मुख्य कोच हैं। द्रोणाचार्य पुरस्कार प्रशिक्षकों के लिए सबसे बड़ा सम्मान है। इस सम्मान की घोषणा के साथ ही झारखंड के खेल प्रेमियों में खुशी की लहर है। झारखंड आने व जाने वाले वेबसाइट पर अपना ब्यौरा दें। कोरोना के मद्देनजर गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग ने गाइडलाइन जारी करते हुए कहा है कि झारखंड में प्रवेश करने से पूर्व और झारखंड से बाहर जाने के पहले संबंधित व्यक्ति को Jharkhand travel dot N I C dot in पर अपना ब्यौरा दर्ज कराना जरूरी होगा। जो भी व्यक्ति झारखंड आएगा उसे स्वास्थ्य विभागों के निर्देश के अनुसार चौदह दिनों तक होम क्वारंटीन में रहना होगा। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री और सुदेश महतो पॉजिटिव। झारखंड में कोरोना वायरस की रफ्तार थमने का नाम नहीं ले रही। इस बीच झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता और आजसू पार्टी के supremo Sudesh Kumar Mahato corona positive पाए गए हैं। दोनों ने खुद ट्वीट कर इसकी जानकारी दी है और अपने संपर्क में आने वाले लोगों को सलाह दी है कि वे होम क्वारंटीन में रहें और अपनी जांच करा लें।
पारा शिक्षकों को तीन मौका दिए जाने पर विचार। झारखंड के पारा शिक्षकों के अस्थायीकरण व वेतनमान के लिए सेवा शर्त नियमावली का प्रस्ताव तैयार कर लिया गया है। प्रस्ताव के अनुरूप पारा शिक्षकों को वेतनमान पाने के लिए परीक्षा पास करनी होगी। परीक्षा पास करने के लिए अधिकतम तीन अवसर दिए जाएँगे। हालाँकि तीन बार में भी परीक्षा पास नहीं करने वाले पारा शिक्षकों की सेवा समाप्त नहीं की जाएगी। वे सेवा में बने रहेंगे, लेकिन इसका लाभ उन्हें नहीं मिलेगा। हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति मामला की याचिका खारिज। झारखंड हाई कोर्ट के जस्टिस एस के द्विवेदी की अदालत में मंगलवार को हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति को लेकर दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। दोनों पक्षों की दलील सुनने के बाद अदालत ने याचिका को खारिज करते हुए याचिका निष्पादित कर दी है। उल्लेखनीय है कि 2016 में जेएसएससी के द्वारा विज्ञापन निकालकर झारखंड के हाई स्कूल में शिक्षकों की नियुक्ति की गई थी। आपको बता दें कि जेएसएससी के अधिवक्ता ने अदालत में कहा कि इतिहास अपने आप में संपूर्ण विषय है, ऐसे में प्राचीन, मध्य और आधुनिक इतिहास को संपूर्ण इतिहास नहीं कहा जा सकता। इसके लिए प्रार्थी का आवेदन रद्द किया जाना सही है। झारखंड में पीपीपी मॉडल पर होगा बिजली का वितरण। झारखंड में बिजली वितरण और बिलिंग निजी हाथों में सौंपने की तैयारी में है। फिलहाल राज्य ऊर्जा विकास निगम की कंपनी बिजली वितरण निगम के जिम्मे में यह काम है। 2014 में अस्तित्व में आने के बाद से ही कंपनी का समग्र तकनीकी एवं वाणिज्य घाटा अधिक है। ऐसा कम बिलिंग और राजस्व संग्रह की वजह से हो रहा है। उपचुनाव के कारण स्थानीय नीति में बदलाव का राग बीजेपी। स्थानीय नीति में बदलाव की राज्य सरकार की घोषणा को भाजपा ने चुनावी एजेंडा करार दिया है। भाजपा के प्रदेश महामंत्री सह राज्यसभा सदस्य समीर उरांव ने कहा कि जब जब चुनाव आते हैं, Hemant Soren स्थानीयता का राग आलापने लगते हैं। दुमका और बेरमो के उपचुनाव करीब है, इसलिए एक बार फिर स्थानीयता का मसला उठा जनता को गुमराह करने का प्रयास कर रहे हैं। झारखंड आने वाले हवाई यात्रियों को क्वारंटाइन में मिली छूट। राज्य सरकार की आपदा प्रबंधन संबंधित मामलों पर फैसला लेने को गठित उच्च स्तरीय समिति ने सोमवार को एक आदेश जारी कर अपनी यात्रा बहत्तर घंटे के भीतर पूरी कर लौटने वाले को क्वारंटाइन में छूट दी है। समिति के अध्यक्ष सह राज्य के मुख्य सचिव सुखदेव ने जारी आदेश में बताया कि अगर कोई व्यक्ति हवाई मार्ग से राज्य में प्रवेश करता है और उसे तीन दिनों के भीतर ही वापस लौटना हो तो उस पर चौदह दिन के क्वारंटाइन में रहने का नियम लागू नहीं होगा। रेलवे भर्ती बोर्ड ने 10 साल बाद परीक्षार्थी पर केस दर्ज कराया। रांची रेलवे भर्ती बोर्ड की ओर से आयोजित प्रतियोगिता परीक्षा में अपने स्थान पर दूसरे को बैठाकर परीक्षा दिलाने का मामला सोमवार को सेक्टर 12 थाने पहुँचा। रांची रेलवे भर्ती बोर्ड के कनिष्ठ रोहित कुमार ने सोमवार को सेक्टर 12 थाने में इस संबंध में प्राथमिकी दर्ज कराई है। दर्ज प्राथमिकी में बिहार नालंदा के रहने वाले परीक्षार्थी कमलेश दीक्षित को आरोपी माना गया है।
लंबित वारंट का शीघ्र करे निष्पादन, डीजीपी। डीजीपी एमवी राव ने सभी डीआईजी, एसएसपी और एसपी को निर्देश दिया है कि राज्य में अपराधियों की गिरफ्तारी के लिए सघन अभियान चलाया जाए। आधिकारिक सूत्रों ने मंगलवार को बताया कि राज्य में 24 जिलों के थानों में वर्तमान सैंतीस हजार एक सौ उनसठ अस्थायी वारंट लंबित है। डीजीपी ने लंबित वारंट का शीघ्र निष्पादन करने का निर्देश दिया है। रामगढ़ के गोला में हाथियों का उत्पात, किसानों की गई जान। रामगढ़ जिला के गोला वन क्षेत्र में हाथियों का उत्पात लगातार जारी है। मंगलवार को भी जंगल में हाथियों के झुंड ने एक किसान को कुचल डाला है। आत्मनिर्भर भारत के तहत बैंक सहायता करे सांसद। रांची के सांसद संजय सेठ ने बैंक ऑफ इंडिया रांची के उप महाप्रबंधक परितोष कुमार व अन्य अधिकारियों के साथ बैठक की। बैठक में आत्मनिर्भर भारत, कृषि व अन्य क्षेत्रों में हो रहे काम पर विस्तार पूर्वक चर्चा हुई। सेठ ने अधिकारियों से आत्मनिर्भर भारत के तहत जो भी छोटे छोटे उद्यमी, लघु उद्यमी एवं कुटीर उद्यम के माध्यम से व्यापार करना चाहते हैं, बैंक उसे प्रोत्साहित करे, उन्हें तुरंत लोन उपलब्ध कराए की बात कही। मुख्यमंत्री से खरसावां राष्ट्रीय शहीद स्थल के सौंदर्यीकरण की मांग। सरायकेला खरसावां जिला के खरसावां स्थित राष्ट्रीय शहीद स्थल के सौंदर्यीकरण की मांग को लेकर मुख्यमंत्री Hemant Soren से झारखंड मंत्रालय में विधायक दशरथ गगई ने मुलाकात की। उन्होंने मुख्यमंत्री को एक मांग पत्र सौंपा, जिसमें राष्ट्रीय शहीद स्थल की देखरेख का जिम्मा आदिवासी हो समाज महासभा की स्थानीय कमेटी को सौंपने का आग्रह किया गया। दूसरे राज्यों के स्कूलों का अध्ययन करेंगे झारखंड के लीडर शिक्षक। झारखंड की चौवालीस सौ सोलह लीडर स्कूलों के शिक्षक दूसरे राज्यों के स्कूलों का अध्ययन करने जाएँगे। यह शिक्षक दिल्ली, राजस्थान, केरल, मध्य प्रदेश समेत अन्य राज्यों में जाएँगे और वहां के आदर्श व लीडर के रूप में स्थापित स्कूलों के संचालन प्रक्रिया को देखेंगे। मनरेगा कर्मियों की मांगों को पूरा करे सरकार, अंसारी। अपनी मांगों को लेकर पिछले 29 अगस्त से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर गए मनरेगा कर्मियों की मांगों को लेकर कांग्रेस के जिला सचिव सयूम अंसारी के नेतृत्व में पार्टी कार्यकर्ताओं का एक प्रतिनिधिमंडल ने मंगलवार को राज्य के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम से मुलाकात की। लॉकडाउन उल्लंघन मामले में Ursuline convent school seal. Lockdown का उल्लंघन करने के आरोप में मंगलवार को खूंटी जिला मुख्यालय के प्रतिष्ठित school Ursuline convent English medium को प्रशासन ने सील कर दिया। जानकारी के अनुसार स्कूल प्रबंधन ने स्कूल में पढ़ने वाले विद्यार्थियों के अभिभावकों को फोन पर मैसेज भेजकर बच्चों की कॉपी स्कूल में जमा कराने को कहा था। साथ ही बच्चों को बगैर स्कूल ड्रेस में ही स्कूल में लाने को कहा गया था। इस मैसेज के आलोक में मंगलवार को बड़ी संख्या में अभिभावक अपने बच्चों को लेकर स्कूल पहुँच गए।
संपत्ति की जानकारी पर एसपी लगाएंगे मुहर। झारखंड पुलिस में सिपाही और हवलदार को जमादार में प्रमोशन दिया जाना है। सिपाही हवलदार के प्रमोशन में पहली बार संपत्ति की जानकारी पुलिस मुख्यालय ने सभी जिला से मांगी है। जिले के एसपी के द्वारा सेवा पुस्तिका में संपत्ति की जानकारी संलग्न कर भेजी गई थी, लेकिन राज्य पुलिस मुख्यालय की डीआईजी कार्मिक ए विजया लक्ष्मी ने सभी जिला और शाखाओं के एसपी को प्रमोशन पाने वाले पुलिसकर्मियों की सेवा पुस्तिका वापस कर दी है। डीआईजी कार्मिक ने आदेश दिया है कि जिला या शाखाओं के एसपी संपत्ति विवरण को केवल सेवा पुस्तिका में संलग्न न करें, बल्कि इसे सत्यापित कर अपने कार्यालय की मुहर, नियंत्रित पदाधिकारी का हस्ताक्षर और प्राप्ति संख्या अंकित कर पुलिस मुख्यालय को भेजे। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं। Thank.